हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश कुमार आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel exam pass करें में। हमने जो केमिस्ट्री की सीरीज़ की थी उसमें क्या किया था, लास्ट वीडियो में हमने एटम से रिलेटेड मतलब परमाणु से रिलेटेड आइसोबार, आइसोटोप, वैलेंसी इनके बारे में पढ़ा था। आज हम क्या करेंगे, आज हम जो पिछली वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं जो कि हर बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चंस को आज हम क्या करेंगे, सोल्व करेंगे, ताकि वो क्वेश्चंस दोबारा आए तो आपसे वो गलत ना हो, यानी कि आप हंड्रेड परसेंट उन क्वेश्चंस को अच्छे से सोल्व कर पाओ और उसका आंसर ठीक कर सको। ठीक है, तो let's start. पदार्थ के मूल कण कौन कौन से होते हैं। मैंने जो एटम की जो फर्स्ट वीडियो डाली थी उसमें मैंने बताया था कि जो पदार्थ है मतलब क्या है, <clears throat> पदार्थ के मूल कण कौन कौन से होते हैं, तो वो बताने हैं कि कौन कौन से होते हैं। इलेक्ट्रॉन होते हैं, प्रोटॉन होते हैं, न्यूट्रॉन होते हैं या ए बी सी तीनों होते हैं। तो क्या आएगा इसका आंसर, ए बी सी तीनों आएगा, इसका राइट आंसर is D. ठीक है, अब हमें क्या करना है, जो सेकंड क्वेश्चन है वो है परमाणु। परमाणु के नाभिक का आकार कैसा होता है। स्टार्टिंग वाली जो वीडियो थी उसके अंदर मैंने बताया था कि जो एटम है यानी परमाणु है, पूरी परमाणु को हम किस में मेजर करते हैं, परमाणु का जो साइज होता है, परमाणु का साइज होता है उसको हम ten S to power minus ten में मेजर करते हैं, ten S to power minus ten metre में मेजर करते हैं। ठीक है, परमाणु के नाभिक का आकार मैंने बताया था क्या होता है, नाभिक का आकार होता है ten S to power minus fifteen metre, मतलब फर्मी में होता है, मैंने बताया था। और परमाणु का साइज होता है ना, परमाणु का साइज, परमाणु का size ten S to power minus ten metre में होता है। और नाभिक का, परमाणु के नाभिक का आकार होगा वो होता है ten S to power minus fifteen, मतलब फर्मी मीटर में होता है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश मतलब चार्ज रहित कण है, मतलब ऐसा कौन सा है निम्नलिखित में से, मतलब ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं इन ऑप्शन में से वो कौन सा राइट आंसर है जिसपे कोई भी चार्ज नहीं है। ठीक है, अब तीन ही चीज बताई थी, मूल कण कौन कौन से बताए थे, मूल कण मैंने बताए थे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन पे कौन सा चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन पे नेगेटिव चार्ज होता है, प्रोटॉन पे प्लस चार्ज होता है, मतलब पॉजिटिव चार्ज होता है, और न्यूट्रॉन पे क्या होता है, कोई भी चार्ज नहीं होता, मतलब क्या होता है, वो न्यूट्रल होता है। तो अब इस क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग निम्नलिखित में से कौन सा एक आवेश मतलब चार्ज रहित है, मतलब जिसपे कोई भी चार्ज नहीं है, तो वो क्या आएगा, न्यूट्रॉन आएगा, क्योंकि इस पे क्या है, कोई भी चार्ज नहीं है। ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कैसा होगा, एक इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कैसा होगा? सबसे पहले अभी मैंने बताया कि इलेक्ट्रॉन पे चार्ज क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो यहाँ ऑप्शन में हम पहले जाएंगे कि नेगेटिव कौन कौन से पार्ट है। नेगेटिव ये है और एक ये है, लेकिन नेगेटिव का चार्ज यानी इलेक्ट्रॉन पे चार्ज बताया था वो कितना था, one point six into ten to power nineteen coulombs बताया था। तो इसका राइट आंसर होगा minus one point six into ten to power minus nineteen coulombs. और कुलाम क्या है, ये सी है ना, ये कुलाम है। कुलाम क्या होती है, चार्ज की यूनिट होती है। क्या होती है, चार्ज की यूनिट, मतलब चार्ज को किसमें मेजर करोगे, कुलाम में मेजर करोगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर ये क्या है, परमाणुवीय नाभिक की खोज किसने की? मतलब कि जो एटम है, एटम के सेंटर सेंटर में जो न्यूक्लियस है उसके बारे में किसने बताया था, और इससे रिलेटेड मैंने एक एक्सपेरिमेंट भी बताया था। कौन सा एक्सपेरिमेंट था, रदरफोर्ड मॉडल्स। कौन सा मॉडल था, रदरफोर्ड मॉडल। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, रदरफोर्ड मॉडल होगा। ऑप्शन में तो हमें यहाँ रदरफोर्ड भी दिया है, डोल्टन दिया है, आइंस्टीन दिया है और थॉम्सन दिया है। थॉम्सन मॉडल, जे जे थॉम्सन ने क्या दिया था, एक एटम का मॉडल दिया था जिसमें ये बताया था कि जो एटम है वो एक तरबूज के जैसा है, जिसमें जो सीड मतलब बीज है वो तो क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, और जो हमारा रेड पार्ट है जो हम खाते हैं वो मान के चलो वो उसने बता दिया प्रोटॉन्स। लेकिन ऐसा तो हो नहीं सकता कि एटम में क्या हो, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन दोनों एक साथ हो जाएं, तो इससे तो क्या होगा, ये तो बात बनी नहीं। तो इसके कारण जो ये थॉम्सन मॉडल था ये तो क्या हो गया था, फेल हो गया था। और थॉम्सन के बाद में किसने दिया था मॉडल, रदरफोर्ड मॉडल ने दिया था। रदरफोर्ड मॉडल ने क्या किया था, अल्फा पार्टिकल की क्या की थी, स्कैटरिंग की थी, और ये हमने जो पिछले वीडियो में किया था, और किस पे किया था, एक गोल्ड फॉइल के ऊपर किया था, जो कि क्या थी, वेरी थिन थी, मतलब बिल्कुल पतली सी पत्ती सी थी, और उसके ऊपर अल्फा पार्टिकल की स्कैटरिंग की थी। और उन्होंने रदरफोर्ड ने बताया था कि जो एटम है मतलब परमाणु है, परमाणु का मोस्टली हिस्सा क्या है, खाली भी है। और क्या बताया था, और बताया था कि जो खाली तो है है लेकिन जो बीच में जो सेंटर है, जो न्यूक्लियस है, वो क्या है, बहुत ही वेरी स्मॉल इन साइज है। ठीक है, तो इस तरीके से उसने ये मॉडल दिया था। तो यानी नाभिक के बारे में किसने बताया था, रदरफोर्ड मॉडल ने बताया था। हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक मतलब आइसोटोप होते हैं। अब ये समस्थानिक क्या है, पिछली वीडियो में मैंने बताया था आइसोटोप क्या होते हैं और समस्थानिक क्या होते हैं।
हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं, मतलब आइसोटोप कितने होते हैं। अब आइसोटोप क्या होता है, मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आइसोटोप क्या होता है, which have same atomic number but different mass number, जिसका क्या हो मास अलग अलग हो लेकिन एटॉमिक नंबर सेम हो। और मैंने हाइड्रोजन्स का स्पेशली बताया था कि ज़्यादातर पूछते हैं कि हाइड्रोजन्स के कितने आइसोटोप होते हैं, तो इसके ऑप्शंस गिवन हैं आपको, क्या है, ए ऑप्शन दो, बी तीन, सी पाँच, डी एक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा बताओ? तो राइट आंसर होगा तीन। अब ये तीन होते कौन कौन से हैं वो भी देखो कि आइसोटोप हाइड्रोजन्स के, hydrogen H one one, H one two और H one three, protium, deuterium और ट्रिटियम्स। क्या होते हैं? प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्रिटियम। मतलब जिसके देखो ये नीचे क्या लिखते हैं हम हमेशा एटॉमिक नंबर लिखते हैं, ये तीनों के तीनों क्या है सेम है, मतलब वन है, और इनके एटॉमिक मास क्या है डिफरेंट है, तो उसको हम क्या बोलते हैं आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन्स। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है <coughs> सॉरी, तत्व के एक सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? तत्व के मतलब जो एलिमेंट है, एलिमेंट, उस एलिमेंट के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? मैंने बताया था कि हर एक एलिमेंट में क्या होता है, एक एटम होता है जो कि क्या सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है, उसको हम फर्दर और ज़्यादा डिवाइड नहीं कर सकते, उसको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको? एटम मतलब परमाणु बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? एटम यानी कि परमाणु बोलते हैं। ठीक है, इसके ऑप्शन गिवन है हमें परमाणु, बी इलेक्ट्रॉन, सी न्यूट्रॉन और डी प्रोटॉन्स। तो हमें पता है कि तत्व मतलब एलिमेंट, एलिमेंट की सबसे छोटी यूनिट कौन सी होती है? परमाणु होती है। ठीक है, अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता? वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये पीछे एस एस सी में भी आया था कि ये क्या है, निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में, मतलब जो सेंटर में न्यूक्लियस में कौन सा न्यूट्रॉन नहीं होता, किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता ये पूछा है। भी वो तत्व हमें बताना है कि जिसमें क्या हो, कोई भी न्यूट्रॉन ना हो। ठीक है, तो option is lithium, B hydrogen, C helium and D bronze. ठीक है, तो इसमें से कौन सा आएगा बताओ? लिथियम आएगा, हाइड्रोजन आएगा, हीलियम आएगा या ब्रोन आएगा बताओ। तो इसमें राइट आंसर क्या आएगा? राइट आंसर is hydrogen. क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन्स में क्या है, जैसे सिंपली हाइड्रोजन है, आइसोटोप ऑफ हाइड्रोजन की बात नहीं कर रहे हम। जैसे यहाँ क्या है, हाइड्रोजन क्या है, वन वन है, तो इसका एटॉमिक नंबर कितना है, एटॉमिक नंबर है one. Atomic number atomic number क्या है, वन है। एटॉमिक नंबर यदि वन है, एटॉमिक नंबर क्या है, वन है, यानी कि इसमें क्या है, इलेक्ट्रॉन भी वन और प्रोटॉन भी वन। क्यों? क्योंकि इसका एटॉमिक मास कितना है, ये क्या है, वन है। एटॉमिक मास कितना है, वन। और एटॉमिक मास को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, मास का फार्मूला क्या था, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, और मास कितना है, वन है, तो यानी कि यहाँ न्यूट्रॉन की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। तो यही पूछा है कि ऐसा कौन सा एलिमेंट है जिसमें एक भी न्यूट्रॉन ना हो, तो इसमें एक, एक ऐसा एलिमेंट क्या है, हाइड्रोजन ही है जिसमें कोई भी एक भी या इलेक्ट्रॉन नहीं है, सॉरी एक भी न्यूट्रॉन नहीं है, मतलब इसमें कोई भी न्यूट्रॉन नहीं होता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन is, किन किरणों में प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया गया? मतलब कि हमें ये बताना है कि जो हमारा जो न्यूक्लियस था वो न्यूक्लियस किन किरणों का यूज करके हमने उसकी न्यूक्लियस की खोज की थी, यानी कि किन किरणों की हेल्प से नाभिक मतलब न्यूक्लियस का आकार को मापा गया, यानी आकलन किया गया। तो हमने रदरफोर्ड मॉडल के अकॉर्डिंग हमने कौन सी यूज किया था, according to Rutherford model alpha कणों का हमने यूज किया था, क्योंकि इसमें क्या दिया है, बीटा कण, गामा किरणें और यूवी किरणें। यूवी किरणें क्या होती हैं, जो क्या है सनलाइट से आती हैं, तो उसको हम बोलते हैं अल्ट्रावायलेट किरणें। तो हमने तो क्या यूज किया था, सिर्फ और सिर्फ अल्फा कणों का यूज किया था। Next question, positron. Positron किसका प्रतिकण मतलब एंटी पार्टिकल है। ये पॉजिट्रॉन होता क्या है, जब हम क्या है न्यूक्लियस को फर्दर और ज़्यादा डिवाइड करते हैं तो उसमें से एक पॉजिट्रॉन निकलता है, एक निकलता है एंटी न्यूट्रिनो। ठीक है, तो इस तरीके से जो निकलता है, तो अब हमें ये बताना है कि पॉजिट्रॉन है, पॉजिट्रॉन का अपोजिट यानी एंटी पार्टिकल कौन सा होता है, एंटी पार्टिकल कौन होता है, ऑप्शन है A electron, B proton, C neutron और डी मेसोन। तो इसका राइट आंसर होगा इलेक्ट्रॉन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परमाणु में नौ इलेक्ट्रॉन है, एक परमाणु में नौ इलेक्ट्रॉन है, नौ ही प्रोटॉन है और उसमें कितना है, दस न्यूट्रॉन है। तो उस तत्व मतलब उस एलिमेंट का हमें एटॉमिक मास बताना है कि कितना है। ठीक है, तो एटॉमिक मास होता क्या है, एटॉमिक मास क्या होता है, एटॉमिक मास इक्वल टू क्या होता है, हमें पिछली वीडियो में भी बताया था और इस वीडियो में मैंने नेक्स्ट पिछले क्वेश्चनों में भी बताया था कि प्रोटॉन प्लस में न्यूट्रॉन होता है। तो इसका राइट आंसर बताओ क्या होगा, option is A nine, B ten, C eighteen और डी नाइनटीन। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, अब देखो प्रोटॉन कितना है नाइन, प्लस में न्यूट्रॉन कितना है टेन, तो इसका एटॉमिक मास कितना होगा नाइनटीन, तो इसका डी is right answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिया हुआ है अकॉर्डिंग टू सब सेल्स, जैसे एस ऑर्बिट है S B S one S two, two S two, two P six, किसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। अब जो ये ऊपर होते हैं ना टू टू सिक्स, ये क्या होते हैं, टू टू सिक्स ये होते हैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। अब इसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि दो दो चार और चार और छह दस, यानी कि दस इलेक्ट्रॉनिक एटॉमिक नंबर किसका होता है, दस एटॉमिक नंबर किसका होता है। हमने जो हमारी पीरियोडिक टेबल है, मॉडर्न पीरियोडिक टेबल्स, उसमें क्या है, एक नंबर पे हाइड्रोजन, दो पे हीलियम, तीन पे लिथियम, चार पे बेरिलियम, पांच पे boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine और नियॉन्स। मतलब कि क्या है, ये जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, यानी कि दस है, दस नंबर पे कौन सा तत्व है, नियॉन है। ठीक है, एक तो हो गया नियॉन। अब देखो इस पूरी ए ऑप्शन में नियॉन नहीं है, बी में नियॉन है और सी में नियॉन है, यानी कि बी और सी में से ही कोई आंसर आएगा। अब नियॉन के साथ में देखो क्या क्या है, एक तो है सोडियम। अब सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना है, सोडियम का एटॉमिक नंबर है ग्यारह। सोडियम का एटॉमिक नंबर तो ग्यारह है, ठीक है, लेकिन जब इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है तो मतलब इसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाता है, तो अब इसमें कितने रहते हैं इलेक्ट्रॉन, दस ही रहेंगे। और मैंने क्या बताया था, ये ऊपर हमने क्या फिल कर रखे हैं, इलेक्ट्रॉन फिल कर रखे हैं, तो उसी के अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर क्या होगा, बी होगा। ठीक है, परमाणु की प्रभावी त्रिज्या होती है, यानी कि जो हमने एटॉमिक रेडियाई क्या होगी, किसकी एटॉमिक रेडियाई, तो एटॉमिक रेडियाई किसमें होती है, एंगस्ट्रॉम में होती है, यानी ten S to power minus ten metre इसका क्या होगा, राइट आंसर होगा। Aluminium, question number fourteen, aluminium. अब ये एल्युमिनियम दे रखा है और वीडियो में स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था कि कोई एक्स एलिमेंट है, एक्स एलिमेंट के नीचे हम क्या लिखते हैं, जेड एटॉमिक नंबर लिखते हैं, और ए क्या होता है, एटॉमिक मास होता है। तो एटॉमिक नंबर क्या है, थर्टीन इसका क्या है, एटॉमिक नंबर है, और ट्वेंटी सेवन इसका क्या है, एटॉमिक मास है, मतलब द्रव्यमान है। तो इसका क्या इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हमें बताना है। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मतलब इलेक्ट्रॉन कितने हैं उनका हमें अलग अलग करना है according to Bohr models. Bohr model में हमने क्या बताया था, K shell, L shell, M shell और एन सेल, इस तरीके से बताया था ना, के कक्ष, एल कक्ष, एम कक्ष और एन कक्ष। उसके अकॉर्डिंग यहाँ नंबर कितने होंगे, तेरह होंगे। तो इन सभी में ऐड, इनका सम करके देखो भी किस में, कौन से ऑप्शन में इलेक्ट्रॉन तेरह है, मतलब थर्टीन है। तो देखो ए ऑप्शन क्या है, दो आठ दस, दो बारह और एक तेरह। तो इसमें मुझे लग रहा है ये सही है, और किसी में कोई भी तेरह इलेक्ट्रॉन नहीं है। इसमें भी है दो आठ दस और तीन तेरह, दो आठ दस और आठ अठारह, और ये कितना है दो आठ दस आठ अठारह दो बीस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसमें ये दो राइट आंसर बन रहे हैं, यानी कि यहाँ पे आएगा फोर। तो इसका A is right answer. A क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि इसकी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा। जैसे ये बताओ, अब ये सॉरी ये ऐसे दे रखा है दो आठ दस दो बारह और एक तेरह, इस तरीके से दे रखा है, और ये है दो आठ दस और तीन तेरह। अब हम चलते हैं बोहर मॉडल के अकॉर्डिंग। बोहर मॉडल में के सेल में हम maximum number of electron two fill कर सकते हैं, ठीक है, और एल सेल में कितने कर सकते हैं, एट कर सकते हैं, ठीक है। दो आठ और दस हो गया। अब एम सेल में हम कितने इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं, यानी कि एम सेल तक यहाँ अठारह इलेक्ट्रॉन फिल हो सकता है। तो हम एम सेल में डायरेक्ट तीन पुट करेंगे, न कि यहाँ दो और वन पुट करेंगे। तो इसका जो फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है उसका राइट आंसर क्या होगा, उसका राइट आंसर होगा बी। क्या होगा, बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं <clears throat> uranium. अब ये यूरेनियम क्या होता है, यूरेनियम के बारे में तो हमें जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि क्या है, अब तो वार भी चल रहा था, चल रहा है कौन सा, अब बोल रहे हैं कि परमाणु युद्ध हो भी सकता है, ये बोल रहे हैं, कुछ किसी की संभावना है, लेकिन चलो जो भी है। लेकिन यूरेनियम क्या है, यूरेनियम एक क्या होता है, एटॉमिक यानी रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है। यूरेनियम क्या होता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है। और यूरेनियम के दो आइसोटोप होते हैं। यूरेनियम के दो आइसोटोप कौन कौन से होते हैं, एक तो होता है यूरेनियम बानवे दो सौ पैंतीस और एक होता है यूरेनियम बानवे दो सौ अड़तीस। यानी इसको आप एटॉमिक मोबाइल नंबर के अकॉर्डिंग भी याद कर सकते हो, बानवे दो सौ पैंतीस और बानवे दो सौ अड़तीस किसका मोबाइल नंबर है, यूरेनियम का। किसका है, यूरेनियम का, ठीक है। तो यहाँ हमें यूरेनियम के बानवे दो सौ पैंतीस में प्रोटॉन की संख्या हमें पूछी है। अब प्रोटॉन की संख्या किसके अकॉर्डिंग होती है, यानी कि जो हमें एटॉमिक नंबर दिया हुआ है, एटॉमिक नंबर यानी जेड जो एटॉमिक नंबर है वो हम किसके अकॉर्डिंग लेते हैं, प्रोटॉन के अकॉर्डिंग लेते हैं। हमने पिछली वीडियो में भी बताया था, क्यों बताया था, ये भी बताया था कि हम इलेक्ट्रॉन के बेस पे नहीं लेते। क्यों नहीं लेते, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या है, एक आवारा है, और क्योंकि ये कहीं कहीं घूमता रहता है, यानी ये स्थिर नहीं रहता, यानी इलेक्ट्रॉन को एनर्जी मिली और ये कहाँ चला जाता है, ग्राउंड स्टेट से एक्साइटेड स्टेट में चला जाता है। तो लेकिन प्रोटॉन क्या रहता है, प्रोटॉन अपनी जगह फिक्स रहता है, ये कहीं भी नहीं जाता, इधर उधर शॉपिंग करने भी नहीं जाता और ना ही घूमने जाता है, ठीक है। तो यहाँ यूरेनियम का एटॉमिक नंबर क्या होगा, ऑप्शन ए है बानवे, बी छियालीस, सी दो सौ पैंतीस और डी एक सौ पैंतीस। अब जो यूरेनियम का एटॉमिक मतलब प्रोटॉन्स, प्रोटॉन कितने होंगे, प्रोटॉन है बानवे, तो मतलब इसका एटॉमिक नंबर क्या आएगा, A sorry A is the right answer, और एटॉमिक नंबर भी कितना है इसका, बानवे है। अब ये जो दो सौ पैंतीस, ये क्या है, ये जो इसका ऊपर लिख रखा है ना टू थर्टी फाइव, ये यूरेनियम टू थर्टी फाइव क्या होता है, ये होता है एटॉमिक मास। क्या होता है, यूरेनियम का एटॉमिक मास होता है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिल सके। ठीक है, thank you.